Hello friends, welcome back to Gaurang classes. Today's topic is subtraction of rational numbers. Rational numbers को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे इजी वाले सम से। यहाँ पर हमने लिया है seventeen upon fifteen minus minus fourteen upon fifteen. तो यहाँ पर एलसीएम जो है आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर सेम हैं। तो हमने यहाँ पर एलसीएम ले लिया फिफ्टीन, सेवनटीन को आप एज इट इज़ उतार लेंगे। अब फोर्टीन जो है वो माइनस में है और यहाँ पर भी माइनस है, तो माइनस और माइनस क्या हो जाता है, प्लस। तो यहाँ पर हम लगाएंगे प्लस का साइन और यहाँ पर हम लिख लेंगे fourteen. Seventeen plus fourteen is equal to thirty one और डिनोमिनेटर फिफ्टीन। तो इस तरीके से हमारा पहला सम सॉल्व हो जाता है। अब हम आगे आते हैं। सेकंड है minus twenty upon thirty seven minus eighteen upon two. यहाँ पर दोनों डिनोमिनेटर्स अलग हैं, लेकिन हम देख सकते हैं कि दोनों के बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। और मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, एलसीएम वाले वीडियो में, कि अगर कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है तो एलसीएम निकालने के लिए हम दोनों डिनोमिनेटर्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने थर्टी सेवन और टू को मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई करके हमें मिला सेवेंटी फोर। ये हमारा डिनोमिनेटर है या कह सकते हैं एलसीएम है। तो माइनस ट्वेंटी को माइनस फोर्टी बनाया, कैसे, टू से मल्टीप्लाई करके। हमने इसे टू से मल्टीप्लाई किया, क्यों, क्योंकि हमने थर्टी सेवन को भी टू से मल्टीप्लाई किया यहाँ पर, तो इसीलिए हमें माइनस ट्वेंटी को भी टू से मल्टीप्लाई करना होगा, जिससे हमें मिलेगा माइनस फोर्टी। और यहाँ पर था माइनस एटीन, हमने टू को किससे मल्टीप्लाई किया है, हमने टू को मल्टीप्लाई किया है थर्टी सेवन से, तो हमें एटीन को भी मल्टीप्लाई करना होगा थर्टी सेवन से। Thirty seven multiplied by eighteen is six hundred and sixty six. तो यहाँ पर हमें मिलता है minus forty minus six hundred sixty six. अब माइनस और माइनस प्लस होते हैं और साइन किसका लगता है, जो दोनों में से बड़ा होता है। तो हमें इन दोनों को प्लस करते हैं, हमें मिलता है सेवन हंड्रेड एंड सिक्स और साइन लगता है माइनस का, तो हमारा आंसर होता है minus seven hundred and six upon seventy four. अब हम चलते हैं नेक्स्ट सम पर। नेक्स्ट इज सेवनटीन अपॉन टेन, ये माइनस का टेन है, माइनस माइनस इलेवन अपॉन थर्टी। अभी यहाँ पर भी माइनस है और यहाँ पर भी माइनस है। सबसे पहले तो हम इसे ठीक करेंगे। अगर नीचे माइनस होता है तो हम उसे ऊपर कैसे लाते हैं, हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। इससे क्या होता है, ये माइनस ऊपर चला जाता है। एक्चुअली माइनस कहीं नहीं जाता है। जब हमने माइनस वन से दोनों को मल्टीप्लाई किया तो जो सेवनटीन है वो माइनस सेवनटीन बन गया था और जो माइनस टेन है वो टेन बन गया था।
अब यहाँ पर minus eleven upon thirty as it is उतार लिया। अब हम लेंगे इनका एलसीएम, टेन और थर्टी का एलसीएम थर्टी होगा। कैसे? जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, अगर दोनों के बीच में कॉमन फैक्टर होते हैं या दोनों किसी एक ही नंबर के मल्टीपल होते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं कि टेन के टेबल में थर्टी आता है तो टेन थर्टी को पूरा पूरा डिवाइड करता है, तो ऐसी कंडीशन में जो बड़े वाला होता है वो हमारा एलसीएम होता है। तो यहाँ पर हमारा एलसीएम क्या होगा? थर्टी होगा। अब हमने टेन को किससे मल्टीप्लाई किया कि हमें थर्टी मिला? थ्री से। तो हमें माइनस सेवनटीन को भी थ्री से ही मल्टीप्लाई करना होगा और हमें मिल जाएगा माइनस फिफ्टी वन। थर्टी को तो हमने किसी से भी मल्टीप्लाई नहीं किया, एज इट इज़ लिखा है, तो हम माइनस इलेवन को भी एज इट इज़ लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर भी माइनस है और यहाँ पर भी माइनस है, और माइनस और माइनस क्या हो जाता है? प्लस हो जाता है। तो यहाँ पर हमें मिलता है minus fifty one plus eleven upon में थर्टी। माइनस और प्लस क्या होते हैं? माइनस होते हैं। और आगे साइन किसका लगता है? जो दोनों में से बड़ा होता है। तो बड़ा क्या है? Fifty one. पहले हम फिफ्टी वन में से इलेवन को माइनस करेंगे, हमें मिलेगा फोर्टी माइनस का, क्योंकि साइन जो है फिफ्टी वन के आगे लगा है माइनस का और फिफ्टी वन दोनों में से बड़ा है, तो इसीलिए हमारा आंसर आता है माइनस फोर्टी अपॉन थर्टी। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि ये दोनों टेन से डिवाइड हो रहे हैं, तो हम दोनों को टेन से डिवाइड करते हैं और हमें मिलता है minus four upon three simplify करने के बाद। तो इस तरीके से हमारा ये सम भी सॉल्व हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Gaurang classes. Thank you for watching.